सो हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ कि आप अपना ICAR Technician का रिजल्ट कैसे चेक कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप। कल मैंने इसके रिगार्डिंग वीडियो डाला था कि आपका रिजल्ट अनाउंस हो चुका है और ऐसा ऐसा, लेकिन अभी भी आप में से बहुत लोगों को यही लग रहा है कि रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ है, मैंने फेक वीडियो डाला, ऐसा कुछ वेबसाइट में शो नहीं कर रहा है। जबकि कल मैंने आपको साफ साफ बता दिया था कि बिल्कुल वेबसाइट पे शो नहीं कर रहा है, जब आप लॉगिन करोगे तब वहाँ पे दिखाता है। और सबका स्कोर कार्ड नहीं आया, ये भी बात बिल्कुल ट्रू है, ये भी बात बिल्कुल सही है कि अभी सबका स्कोर कार्ड नहीं आया, क्योंकि अभी सिर्फ कुछ ही का स्कोर कार्ड आया है और जिसका भी आया है उसके में क्वालिफाइड में लिखा हुआ है येस, यानी अभी तक जैसे कि मैंने ये चीज़ कल भी बोली थी कि जिसका अभी तक कोई भी स्कोर कार्ड नहीं मिला, जिसके में नो लिखा हुआ क्वालिफाइड नो, तो इसका मतलब ये हम बोल सकते हैं, इसे ये कंक्लूड कर सकते हैं कि अभी आप देख सकते हो कि सर मेरा रिजल्ट नहीं निकल पा रहा, कॉल उठा लीजिए, मेरा भी स्कोर कार्ड चेक करना, देख रहे हो आप ये मैसेजेस हैं। तो कल से भर भर के मैसेजेस आ रहे हैं और अभी मैंने फिर से व्हाट्सएप को इंस्टॉल किया ये देखने के लिए क्या क्या मैसेजेस है। वैसे मैंने कल अनइंस्टॉल करना पड़ा था, इतने ज़्यादा मैसेजेस और फ़ोन कॉल्स आने लगे थे, ठीक है। यही कि मेरा स्कोर मेरा स्कोर कार्ड चेक कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कैसे आपको ये चेक करना है। मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूँगा कि प्लीज़ बार बार मैसेज ना करें और यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ कैसे करना है। तो सबसे पहले तो आपको, और हाँ ये बात बिल्कुल ट्रू है कि स्कोर कार्ड काफ़ी लोगों के आ चुके हैं। अब इसके रिगार्डिंग और क्लियरेंस कि सबका कब आएगा और क्यों सिर्फ कुछ ही लोगों का आया, वो सारा क्लियरेंस मैं अपकमिंग वीडियोस में आपको देने वाला हूँ। जैसे कि यूपीएससी की अगर हम बात करें, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, तो उसका रिजल्ट आता है। मुझे पता है ये यूपीएससी ने नहीं करवाया एग्जाम, लेकिन मैं यूपीएससी की बात कर रहा हूँ। जैसे अभी सिविल सर्विसेज का एग्जाम का रिजल्ट आया, ठीक है, जिसमें श्रुति शर्मा ने टॉप किया, तो ऐसा नहीं कि पीडीएफ वो एक पहले आता रिलीज़ होता है जिसमें कि आपको ये पता चलता है कि आपका हुआ या फिर नहीं, ठीक है। उसके बाद कुछ दिन बाद आपका स्कोर कार्ड आता है, ठीक है। तो उसमें भी ऐसा नहीं कि सबका स्कोर कार्ड आ जाता है, तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तो चलो मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको चेक करना है। तो इस वेबसाइट पे आ जाना है। कल मैंने क्या किया था, ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया था टेलीग्राम चैनल पे, उसके थ्रू भी आप लोग नहीं चेक कर पाए, तो मैं डायरेक्टली आपको लॉगिन पेज का ही लिंक देने वाला हूँ, ठीक है। तो लॉगिन पेज का लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस लिंक पे जैसे ही क्लिक करोगे ऐसे ही पेज में लैंड करोगे, जहाँ पे आपको डायरेक्ट लॉग यूज़र आईडी और पासवर्ड ही डालना रहेगा, कुछ नहीं करना होगा आपको, ठीक है। कल मैंने ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक दिया था तो काफ़ी लोग उसमें नहीं देख पाए थे कि कहाँ से देखना है। तो यहाँ पे मैं सीधे इसी वेबसाइट का लिंक दूंगा जहाँ पे आपको सिर्फ अपना यूज़र आईडी एंड पासवर्ड डालना है। तो यहाँ पे मैं एक स्टूडेंट का यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल के दिखा देता हूँ कि कैसे कैसे आपको देखना है रिजल्ट। और बाकी जो आप लोगों के डाउट आ रहे हैं बहुत सारे कि सबका कब आएगा ये सारे, तो ये मैं अपकमिंग वीडियोज़ में आपके क्लियर कर दूंगा, ठीक है, कि अपकमिंग और आगे वैकेंसी कब आएगी इसमें ICAR Technician पे। और एक चीज़, अगर आपने आपका हो गया है, आपका स्कोर कार्ड यहाँ पे दिखाता है, तो आप ज़रूर मुझे मैसेज कीजिएगा। व्हाट्सएप नंबर मैंने आपको कल दिया था, बट उसके रिगार्डिंग मैसेज मत कीजिएगा कि सर हमारा रिजल्ट चेक कर लीजिए, ये कर लीजिए। यहाँ पे मैं आपको सब बता रहा हूँ, ठीक है। तो यूज़र आईडी और पासवर्ड यहाँ पे मैं डालता हूँ और उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा डालना होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने लॉगिन, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा डाल दिया। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है लॉगिन पे। सही लॉगिन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे तीन ऑप्शंस आएंगे। एक तो एप्लीकेंट डिटेल्स यहाँ पे आएंगी, हेल्प डेस्क और स्कोर कार्ड। क्योंकि इसको मैंने लैंडस्केप मोड पे खोल रखा है इस फ़ोन को ऐसे ऐसे करके, जिस वजह से स्कोर कार्ड ऐसे करके यहाँ पे आ रहा है। लेकिन अगर आप इसको टिल्ट करेंगे, चलो मैं वैसे भी दिखा देता हूँ। वैसे अगर आपने ऐसे खोल मतलब पकड़ रखा है मोबाइल को, मतलब लैंडस्केप मोड में, तो यहाँ पे स्कोर कार्ड आएगा, ठीक है। स्कोर कार्ड पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आएगा click here to download score card. अब अगर आपका स्कोर कार्ड अवेलेबल नहीं है तो अभी के लिए आप यही मान सकते हो कि आपका, आप क्वालिफाई नहीं हुए हो, क्योंकि अभी तक ऐसा ऑफिशियल डिक्लेरेशन तो आया नहीं है सर की तरफ से, लेकिन सिर्फ स्कोर कार्ड उन्हीं का आया जो क्वालिफाई हुए हैं। तो इस, तो इससे हम यही बोल सकते हैं कि जो क्वालिफाई नहीं हुए हैं उनका स्कोर कार्ड अभी रिलीज़ नहीं किया गया है। पे मोबाइल को ले रखा है तो यहाँ पे आपको शो करेगा ऑल का ऑप्शन, ठीक है। ऑल पे आपको ऑप्शन पे आपको क्लिक करना होगा, दो ऑप्शन खुल के आएंगे, हेल्प डेस्क I think खुल के आएगा और दूसरा स्कोर कार्ड। और अगर स्कोर कार्ड खुल के नहीं आ रहा है तो यानी कि इसका मतलब यही है कि आपका स्कोर कार्ड अभी रिलीज़ नहीं हुआ है। That's it. उम्मीद करता हूँ अब आप लोगों की सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। लिंक भी मैं आपको दे दिया हूँ, लिंक आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर लिंक पर क्लिक कीजिए, डायरेक्टली इस लिंक पर पहुँचेंगे। और कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक करना है वो मैंने आपको बता दिया है। अब फिर भी नहीं चेक कर पा रहे हैं तो ये फिर आपकी गलती है, ठीक है, क्योंकि अब ऐसा तो है नहीं मैं सबका पर्सनली चेक चेक कर, चेक कर करके बताऊंगा, ठीक है। तो इसी वजह से अगर आपका स्कोर कार्ड आया है तो मुझे आप शेयर कर सकते हो। डबल एट मैं यहाँ पे नंबर लिख देता हूँ, ठीक है, double eight four zero two eight six seven three five. But इधर उधर के मैसेज मत करना कि सर हमारा चेक कर दो, हमारा ये है, हमारा शो क्यों नहीं कर रहा। सब कुछ मैंने बता दिया, शो नहीं कर रहा इसका मतलब है कि आपका क्वालिफाई अभी नहीं हुआ, जिस हिसाब से अगर स्कोर कार्ड स्टूडेंट्स उन्हीं स्टूडेंट्स के रिलीज़ किए गए हैं जिनके जिन जो जो है अभी क्वालिफाई हुए, ठीक है। तो अगर आपका स्कोर कार्ड आया है तो आप इस नंबर पे शेयर कर सकते हो। और बाकी किस किस का यहाँ पे स्कोर कार्ड किसका कितना रैंक आया कमेंट में ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। और बाकी फर्दर वीडियोस में मैं आपके जो भी डाउट्स होंगे आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, जो भी आपके डाउट्स होंगे वो मैं फर्दर वीडियोस पे क्लियर कर दूंगा, ठीक है। धन्यवाद।